दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube channel Monu shah medicine information में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Avil injection के बारे में, जो कि दोस्तों बहुत अच्छी इंजेक्शन है और इसके क्या फ़ायदे क्या नुकसान है, हम पूरी जानकारी बातें करके देंगे। आप सभी हमारे साथ बने रहिए और ध्यान से देखिए, तभी आप सबको अच्छे से जानकारी मिल पाएगी यह इंजेक्शन किस चीज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इससे पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे क्या होगा दोस्तों, हम कोई वीडियो बनाएंगे आप तक नोटिफिकेशन पहुंचती रहेगी। आइए बात करते हैं Avil injection के बारे में। दोस्तों Avil injection एक एंटी एलर्जिक इंजेक्शन है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से एलर्जी होने पर इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा और किन किन कंडीशन में यूज किया जाता है मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इससे पहले आप इसका पैकिंग देख लीजिए। ये दो एम एल की पैकिंग में आती है और इसका प्राइस लगभग होता है नौ रुपये और इसे कंपनी बनाती है सनोफी और इसमें कंपोजिशन होता है फेनरमाइन मेलेट पच्चीस एम जी। चलिए दोस्तों अब जानते हैं किन किन कंडीशन में हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों जिन लोगों को एलर्जी हो जाती है, जैसे कि जुकाम, छींक आना, नाक बहना, इस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और शरीर पर किसी दवा का एलर्जी हो जाना, यानी किसी दवा से अगर रिएक्शन हो जाता है तो शरीर पर चकत्ते खुजली होने लगते हैं, तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई लोगों में ओठ सूज जाते हैं, गले में सूजन आ जाता है। साथ साथ मैं आपको बता दूं चेहरे पर भी सूजन आ जाती है, तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और अगर किसी के आँखों में जलन हो रही हो या फिर आंखें आ रही हो तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों अब हम बताते हैं इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका, यानी इसका डोज। वैसे तो डॉक्टर इसे अपने अकॉर्डिंग चलाते हैं, लेकिन मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं इस इंजेक्शन का इस्तेमाल आपको जब भी ऐसी प्रॉब्लम हो तब आप ले सकते हैं। अगर किसी को बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो वो सुबह शाम एक एक इंजेक्शन ले सकते हैं और ज़्यादा लंबे समय तक के लिए नहीं, दो से तीन दिन तक। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसका side effect हमें मालूम होनी चाहिए और साथ साथ पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। अगर आपका कोई सवाल हो हमसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर पूछ सकते हैं, उसका जवाब मैं ज़रूर दूंगा। चलिए दोस्तों अब मैं बताता हूँ इसे किन लोगों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों जो महिला गर्भवती हो वो इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर जो दस साल से कम उम्र के बच्चे हैं इसका इस्तेमाल ना करें, या फिर जो महिला अपने बच्चों को स्तनपान कराती हैं वो भी इसका इस्तेमाल ना करें। साथ साथ मैं आपको बता दूं जिन लोगों को हृदय रोग हो यानी दिल के किसी तरह की बीमारी हो वो इसका इस्तेमाल ना करें। साथ साथ मोतियाबिंद जिसको हो वो लोग भी इसका इस्तेमाल ना करें। आइए जानते हैं अब इसके फ़ायदे। दोस्तों अगर किसी को कोई दवा सूट नहीं करती, एलर्जी कर गई हो, तो आप Avil injection का इस्तेमाल कर सकते हैं। वो शरीर पर चकत्ते वगैरह खुजली वगैरह होने लगते हैं, उसको ये धीरे धीरे करके ठीक कर देता है। साथ साथ मैं आपको बता दूं या फिर किसी को एलर्जी हो गई हो जैसे कि जुकाम, खांसी या फिर नाक बहना, इस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, बहुत अच्छा काम करता है ये इंजेक्शन का।
साथ साथ मैं आप लोगों को बता दूं, किसी के आंखें उठती हो उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। आइए जानते हैं Avil के भी side effecte होते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, Avil injection का भी side effecte होते हैं, लेकिन बहुत कम देखे जाते हैं। Avil injection का side effecte ये होते हैं दोस्तों, जैसे आपने इंजेक्शन लगवाया और अगर आपको सांस की प्रॉब्लम होने लगे, सांस फूलने लगे, तो आप समझ लीजिए Avil आपको सूट नहीं कर रहा है। या फिर किसी को मुंह सूखता है तो उस कंडीशन में भी आप समझ सकते हो आपको यह सूट नहीं कर रहा है। दोस्तों आज का हमारा वीडियो समाप्त हुआ, कल फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।